हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the study 2.5 में। आइए दोस्तों, आज के टॉपिक में हम लोग मुगल काल को शुरू करते हैं, जो पीटी के सिलेबस के अनुसार भारतीय इतिहास का दसवां टॉपिक है। इसके पहले हम लोगों ने नौ टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं। जो लोग उन वीडियो को नहीं देखे हैं, चैनल के प्लेलिस्ट में उपलब्ध है, आप सभी वहां से देख सकते हैं। तो आइए मुगल काल की बात करते हैं। बाबर मुगल काल का संस्थापक बाबर था, जिसका शासनकाल 1526 से 1530 ईस्वी तक था। भारत में मुगल सत्ता का संस्थापक बाबर था। बाबर का वास्तविक नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद था। तो ध्यान दीजिएगा, बाबर का वास्तविक नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद था, जो मुगल सत्ता का संस्थापक था। आइए इसमें आगे देखते हैं। बाबर के पिता तैमूर वंशज और माता मंगोल वंशज थी। बाबर का जन्म 19 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को फरगना में हुआ था। बाबर का भारत के विरुद्ध किया गया प्रथम अभियान 1518 से 19 में यूसुफ फजाई जाति के विरुद्ध था। इस अभियान में बाबर ने बाजौर और भीरा के किले पर अपना अधिकार किया। अप्रैल 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी से पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा, जिसमें इब्राहिम लोदी मारा गया। इस युद्ध में बाबर ने पहली बार प्रसिद्ध तुगलमा युद्ध पद्धति का प्रयोग किया। इस युद्ध में तोपों को सजाने में उस्तानी उस्मानी पद्धति का प्रयोग किया गया। पानीपत के युद्ध में तोपखाने का नेतृत्व उस्ताद अली और मुस्तफ़ा खान नामक दो योग्य अधिकारियों ने किया था। मार्च 1527 ईस्वी में बाबर तथा राणा सांगा के बीच खानवा का युद्ध लड़ा गया। इस युद्ध में बाबर ने जेहाद का नारा दिया था। जनवरी 1528 में चंदेरी के शासक मेदिनी राय और बाबर के बीच चंदेरी का युद्ध लड़ा गया। 1529 में बाबर ने घाघरा के युद्ध में महमूद लोदी को पराजित किया और 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को बाबर की आगरा में मृत्यु हो गई। बाबर ने मुनैयान पद्धति का सृजन किया तथा उसने अपनी आत्मकथा बाबरनामा की तुर्की भाषा में रचना की। तो बाबरनामा की रचना किसने की है? तो बाबर ने खुद की है और यह तुर्की भाषा में इसकी रचना की गई है। हुमायूं का शासनकाल देखते हैं। हुमायूं का शासनकाल 1530 से 1540 ईस्वी तक और उसके बाद 1555 से 1526 ईस्वी तक रहा। बीच में शेरशाह सूरी का शासनकाल हुमायूं के शासनकाल के दौरान में था।
तो आइए हुमायूं के शासनकाल को देखते हैं। 30 दिसंबर 1930 को 22 वर्ष की आयु में हुमायूं का राज्याभिषेक किया गया था। हुमायूं ने 1531 में कालिंजर के शासक प्रताप रुद्रदेव पर अपना पहला आक्रमण किया था। 27 जून पंद्रह को हुमायूं एवं शेर खां के बीच चौसा का युद्ध हुआ, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ। तो चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो 27 जून पंद्रह ईस्वी को हुआ था, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ था। आगरा और दिल्ली पर शेरशाह का अधिकार हो जाने के बाद हुमायूं सिंध होता हुआ ईरान के शासक ईरान के शाह के पास चला गया। 1555 ईस्वी में अफगान सेना और मुगल सेना के बीच सरहिंद युद्ध हुआ। मुगल सेना का नेतृत्व बैरम खां ने किया। इस युद्ध में अफगानों की पराजय हुई थी। सरहिंद विजय के बाद 1555 ईस्वी में एक बार पुनः दिल्ली के तख्त पर हुमायूं को बैठने का सौभाग्य मिला। हुमायूं के दूसरी बार बादशाह बनने के एक साल बाद जनवरी 1556 ईस्वी में दीन पनाह नगर के पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। तो हुमायूं की मृत्यु कैसे हुई थी? तो दीन पनाह की पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने से हुई थी। आइए अब अकबर के शासनकाल को देखते हैं, जिसका शासनकाल 1556 से 1605 तक था। अकबर का राज्याभिषेक अल्पवयस्क में ही 14 फरवरी 1556 ईस्वी को पंजाब के कलानौर नामक स्थान पर हुआ। अकबर के बचपन का नाम जलाल था। अकबर के शिक्षक का नाम अब्दुल लतीफ़ था। 1556 से 1560 ईस्वी तक बैरम खां ने अकबर को प्रशासन में संरक्षण दिया। बैरम खां की ईमानदारी के कारण उसे खान ए खाना की उपाधि से सम्मानित किया गया। तो खान ए खाना की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? तो बैरम खां को। आगे देखते हैं इसमें। पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ, जिसमें हेमू पराजित हुआ। तो पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को। अकबर को इस युद्ध में अकबर को दिल्ली व आगरा का शासक घोषित किया गया। हेमू विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाला भारत का चौदहवां शासक था। अकबर ने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में दास प्रथा और पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थ यात्रा कर तथा पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर को समाप्त कर दिया था। पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर ने चित्तौड़ विजय के उपलक्ष्य में फतहनामा किया।
अकबर ने गुजरात विजय की स्मृति में फतेहपुर सीकरी में एक बुलंद दरवाज़ा बनवाया था। अकबर ने धार्मिक विषयों पर वाद विवाद के लिए 1575 में एक इबादत खाना की स्थापना की। पंद्रह ईस्वी में अकबर ने मजहर की घोषणा की। मजहर नामक दस्तावेज का प्रारूप शेख मुबारक ने तैयार किया था। पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में अकबर ने सभी धर्मों के लिए सभी धर्मों में सामंजस्य सामंजस्य स्थापित करने के लिए तौहीद ए इलाही या दीन ए इलाही नामक एक नया धर्म प्रवर्तित किया। सूफी मत में आस्था जताते हुए अकबर ने चिश्ती संप्रदाय को प्रश्रय दिया। वह शेख सलीम चिश्ती का परम भक्त था। पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में अकबर ने एक नए कैलेंडर इलाही संवत को जारी किया। अकबर के दरबारी लेखक अबुल फजल ने अकबर नामक ग्रंथ की रचना की। तो अकबर नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो अबुल फजल ने। इसे ध्यान दीजिएगा। चार बाग बनाने की प्रथा अकबर ने शुरू की। अकबर वाद्य यंत्र नगाड़ा बजाने में का शौकीन था। जहांगीर की बात किया, जहांगीर का शासनकाल 1605 से 1627 ईस्वी तक था। जहांगीर का जन्म अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से मरियम उज्जमानी से हुआ था। अक्टूबर 1605 में अकबर की मृत्यु के बाद सलीम नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि से मुग़ल साम्राज्य का शासक बना। नूरजहां जहांगीर की पत्नी थी। इन दोनों का विवाह 1611 ईस्वी में हुआ था। नूरजहां के बचपन का नाम मेहरू निशा था। ध्यान दीजिएगा, नूरजहां के बचपन का नाम मेहरू निशा था। उसके पिता का नाम ग्यास बेग था। जहांगीर ने आगरा के किले पर न्याय की जंजीर लगवाई। जहांगीर ने 1602 ईस्वी में वीर सिंह बुंदेला द्वारा अबुल फजल की हत्या करवा दी थी। जहांगीर ने 1612 ईस्वी में पहली बार रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया और अपनी कलाई पर राखी बंधवाई। जहांगीर के शासनकाल में 1623 ईस्वी में शहजादा खुर्रम, जो शाहजहां के नाम से जाना जाता है, के विद्रोह को महावत खां ने दबाया। जहांगीर ने सूरदास को संरक्षण दिया था और उसी के संरक्षण में सूरसागर की रचना हुई। जहांगीर के शासनकाल में सर थॉमस रो सम्राट जेम्स का दूत भारत आया। नूरजहां की मां अस्मात बेगम ने इत्र बनाने की विधि का आविष्कार किया था। आइए अब शाहजहां का शासनकाल देखते हैं, जिसका शासनकाल 1627 से उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी तक चला। शाहजहां का जन्म लाहौर में पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को मारवाड़ राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई, जिसका नाम जोधाबाई था, इसके गर्भ से हुआ था। शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था।
शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था। 1628 ईस्वी में शाहजहां का आगरा में राजाभिषेक किया गया। शाहजहां के शासनकाल में पहला विद्रोह 1628 में बुंदेला शासक जुझार सिंह ने किया। मोहम्मद सिंह मोहम्मद सैयद, जो मीर जुमला के नाम से जाना जाता था, इसने शाहजहां को कोहिनूर हीरा भेंट किया था। अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने आगरा में ताजमहल की ताजमहल का निर्माण करवाया। तो मुमताज बेगम महल, ध्यान दीजिएगा, अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने आगरा में ताजमहल का निर्माण करवाया था। 1638 ईस्वी में शाहजहां ने राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया। शाहजहां ने संगीतज्ञ लाल खां को गुण समुद्र की उपाधि प्रदान की। आगे देखते हैं इसमें शाहजहां के पुत्रों में दारा शिकोह सर्वाधिक विद्वान था। इसने सई ए अकबर नाम से उपनिषदों का फारसी में अनुवाद करवाया था। दारा और दारा एवं औरंगजेब के बीच 15 अप्रैल सोल पंद्रह सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में धर्मट का युद्ध हुआ। तो धर्मट का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में किन दो शासक के बीच हुआ था? दारा शिकोह एवं औरंगजेब के बीच। 8 जून सोलह सौ अट्ठावन को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया तथा सोलह सौ छाछठ में उसकी चौहत्तर वर्ष की अवस्था में मृत्यु हो गई। आइए अब औरंगजेब के शासनकाल को देखते हैं, जिसका शासनकाल सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक रहा। औरंगजेब का जन्म 24 अक्टूबर सोलह सौ अट्ठावन को दोहाद, जो गुजरात में स्थित है, वहाँ पे हुआ था। सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में दिलरास बानो बेगम के साथ औरंगजेब का निकाह हुआ। सोलह सौ अट्ठावन में औरंगजेब ने आगरा में अपना राज्याभिषेक करवाया। इसके बाद देवराई के घर, माफ़ करिएगा, इसके बाद देवराई के युद्ध में सफल होने के बाद सोलह सौ उनसठ ईस्वी में औरंगजेब ने दिल्ली में दूसरी बार अपना राज्याभिषेक करवाया। मीर मोहम्मद हकीम औरंगजेब के गुरु थे। औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था, उससे जिंदा पीर भी कहा जाता था। तो जिंदा पीर किस शासक को कहा जाता था? तो औरंगजेब को कहा जाता था, इससे ध्यान दीजिएगा। औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी में जजिया को पुनः लागू किया। सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में औरंगजेब ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया। औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दी। औरंगजेब ने सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में हिंदू त्योहारों और उत्सवों को मनाए जाने पर रोक लगा दी। सोलह सौ पचासी में बीजापुर एवं सोलह सौ सत्तासी में गोलकुंडा को औरंगजेब ने मुग़ल साम्राज्य में मिला लिया। औरंगजेब की मृत्यु 20 फरवरी 1707 को हुई।
औरंगजेब ने औरंगाबाद में बीबी का मकबरा का निर्माण करवाया। आइए अब मुगल काल के प्रमुख अधिकारी एवं कार्य देखते हैं। इनके पद और कार्यों को आइए देखते हैं। सूबेदार का कार्य था प्रांतों में शांति स्थापित करना। वहीं दीवान का कार्य प्रांतीय राजस्व का प्रधान, बख्शी प्रांतीय सैन्य प्रधान था, कोतवाल नगर प्रधान था, सिकदार परगने का प्रमुख अधिकारी था, वहीं अमल गुजार ये जिले का प्रमुख राजस्व अधिकारी था और आमिल ये ग्राम के कृषकों से प्रत्यक्ष संबंध बनाने एवं लगान निर्धारित करना इनका काम था। दोस्तों, मुगल काल से संबंधित हम लोगों ने सभी प्रश्नों को कवर कर लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मराठा साम्राज्य को देखेंगे। तो दोस्तों, अगर आप सभी चैनल पर नए हों तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को शेयर करने का भी कोशिश किया करिए। तो दोस्तों, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही में ऑल बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।